अब बात करते हैं c pointer के बारे में। c pointer अगर देखा जाए तो नॉर्मल वेरिएबल ही होता है। जैसे हम वेरिएबल डिफाइन करते हैं integer a, integer b, just like वैसे ही pointer वेरिएबल को डिफाइन किया जाता है। लेकिन pointer वेरिएबल में और नॉर्मल वेरिएबल में क्या डिफरेंस होता है, तो pointer वेरिएबल जो है as per compare to normal variable, normal variable में हम वैल्यू स्टोर करते हैं और जैसे ही हम नॉर्मल वेरिएबल को डिफाइन करते हैं तो वो एक मेमोरी लोकेशन में स्पेस एलोकेट कर लेता है। लेकिन यहाँ पे pointer वेरिएबल का use same just like mouse pointer होता है जिसे हम इंडिकेशन के लिए यूज़ करते हैं, वैसे ही pointer वेरिएबल को इंडिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो pointer वेरिएबल का यहाँ पे जो डेफिनेशन बताया कि किसी और वेरिएबल की मेमोरी लोकेशन को वो स्टोर करता है अपने मेमोरी लोकेशन में और वहाँ पे पॉइंट आउट करता है। अगर हम pointer वेरिएबल को डिफाइन करने के लिए जैसे नॉर्मल वेरिएबल डिफाइन किया जाता है integer a, integer b, just like वैसे, लेकिन यहाँ पे एक स्पेशल सिंबल का यूज़ किया जाता है। अगर आप देखेंगे ये सिंबल हम अलग-अलग ऑपरेशन के लिए इसे यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो सिंबल है हम pointer के लिए यूज़ करेंगे, pointer वेरिएबल डिफाइन करने के लिए यूज़ करेंगे। इसे थोड़ा और डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप देखेंगे स्क्रीन पर तो यहाँ पे इंटीजर ए और इंटीजर बी ऐसे दो वेरिएबल डिफाइन किए हैं, लेकिन एक pointer वेरिएबल है और दूसरा नॉर्मल वेरिएबल है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे जो सिंबल यूज किया है pointer, तो ये, ये जो वेरिएबल है यहाँ पे इसे कहते हैं pointer ए, और यहाँ पे नॉर्मल वेरिएबल है, कोई सिंबल इसमें यूज नहीं किया है। अगर हम बी को देखेंगे तो यहाँ पे, लेकिन अगर मैं बी को पॉइंट आउट करता हूँ ए से, जैसे ये माउस pointer हम मूव कर रहे हैं वैसे ही यहाँ पे ए को पॉइंट आउट करते तो ए का जो मेमोरी एड्रेस है यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये इसका मेमोरी लोकेशन है, और उसे पॉइंट आउट करने के बाद वो अपने मेमोरी लोकेशन में स्टोर कर लेगा यहाँ पर जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। यानी हम बी के मेमोरी लोकेशन को पॉइंट आउट कर सकते हैं थ्रू pointer. और pointer का भी अपना खुद का एक मेमोरी लोकेशन होता है जो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। दोनों में डिफरेंस क्या है, देखिए यहाँ पे seven eight double six three two one है और यहाँ पे सेवन एट सिक्स फाइव है, थ्री टू वन इस तरह से लिखा हुआ है। मतलब मेमोरी लोकेशन का एड्रेस डिफरेंट है, ये एड्रेस डिफरेंट है और ये एड्रेस डिफरेंट है। लेकिन जब हम उसे पॉइंट आउट करेंगे तो बी का जो एड्रेस है ये यहाँ पे कॉल कर लेगा, यानी यहाँ पे स्टोर करेगा अपनी खुद की मेमोरी लोकेशन पे। अगर हम इसे अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं तो एक वेरिएबल है जिसमें हमने वैल्यू स्टोर किया है 50।
जो वैल्यू हम स्टोर कर रहे हैं 50, तो 50 वैल्यू स्टोर करने के बाद अगर हम pointer वेरिएबल को देखेंगे तो ये जो वेरिएबल डिफाइन किया उसका एक एड्रेस है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, और यहाँ पे ये एड्रेस जब पॉइंट आउट करेंगे, जैसे मैं माउस pointer से यहाँ पे आपको दिखा पा रहा हूँ कि ये 50 है, तो आप देख पा रहे हैं ये 50 वैल्यू है। वैसे ही यहाँ पे अगर हम किसी pointer वेरिएबल से उसे पॉइंट आउट करें तो यहाँ पे ये 50 वैल्यू को नहीं स्टोर करेगा, यहाँ पे 101 को स्टोर करेगा अपनी मेमोरी लोकेशन में, मतलब एड्रेस स्टोर करेगा, नॉट वैल्यू. आगे इसका एक एग्जांपल देखते हैं प्रैक्टिकली कि c programming में किस तरह से इसे लिखा जाता है और किस तरह से कॉल किया जाता है। ये बेसिक स्ट्रक्चर हो गया c programming का, जिसमें हमने दो हेडर फाइल को कॉल कर रखा है और फिर एक मेन फंक्शन बनाया हुआ है, उसमें एक gate सी एच फंक्शन भी लिखा हुआ है। सेम वैसे ही यहाँ पे एक इंटीजर वेरिएबल हम डिफाइन करते हैं इंटीजर ए, और दूसरा एक वेरिएबल होगा इंटीजर बी। ये दोनों नॉर्मल वेरिएबल हमने लिखे हैं। ये मेमोरी लोकेशन में अपना अपना स्पेस अलोकेट कर लेंगे। अभी ए में वैल्यू स्टोर करते हैं 10 और यहाँ पे इस वैल्यू को हम प्रिंट भी करते हैं, print f value of a equal percentage d और यहाँ पे कॉमा ए, इस तरह से लिखा तो ये तो ये ए का वैल्यू यहाँ पे प्रिंट करेगा। इसे कंपाइल किया, इसमें कोई एरर यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, जीरो एरर जीरो वार्निंग है। अब इसे रन करते हैं। रन करने के बाद यहाँ पे अगर वैल्यू आप देखेंगे तो a equal to ten इस तरह से है, लेकिन a का मेमोरी लोकेशन भी आपको प्रिंट करना है, मतलब एग्जैक्टली मेमोरी लोकेशन का एक एड्रेस है, वहां पे कहाँ ये वैल्यू स्टोर है। तो c programming में जब हम एड्रेस प्रिंट करते हैं तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं एड्रेस ऑफ ए इक्वल यहाँ पे परसेंटेज डी कॉमा, क्योंकि एड्रेस भी हम नंबर में ही लिखते हैं, नंबर में ही वहाँ पे शो करेंगे तो यहाँ पे परसेंटेज डी का ही हमने यूज़ किया। यहाँ पे एम परसेंट ए मतलब एड्रेस ऑफ ए इस तरह से हो गया। यहाँ पे स्लैश एन यूज करेंगे ताकि वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करें, दोनों तरफ भी हम स्लैश एन का ही यूज करेंगे और यहाँ पे सेमी कोलन देते हैं लास्ट में। जिसे कंपाइल किया, कोई एरर नहीं है, रन करते हैं तो ए का वैल्यू जो है 10, वो जो मेमोरी लोकेशन है six four eight seven five eight zero पे स्टोर है, वो ये उसका मेमोरी लोकेशन का एड्रेस हो गया। अभी हम बात करते हैं बी ने भी एक मेमोरी लोकेशन को अलोकेट किया होगा कहीं, तो उसने स्पेस रिजर्व किया होगा, तो सेम ये कॉपी कर लेते हैं और बी का भी एड्रेस हम प्रिंट करके देखते हैं। यहाँ पे एड्रेस ऑफ बी लिखेंगे और यहाँ पे भी एड्रेस ऑफ बी लिखते हैं।
कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद कोई एरर नहीं है, रन करते हैं तो देखिए दोनों में जो एड्रेस है थोड़ा डिफरेंस है यहाँ पे, और मेमोरी लोकेशन में ए का जो एड्रेस है 80 है और बी का एड्रेस है 76 है। बी में कोई वैल्यू हमने स्टोर नहीं किया है, बी को अब हम pointer वेरिएबल के तौर पर यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमने एक सिंबल यूज़ किया एस्टेरिस्क, जिसे हम मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर की तरह भी यूज़ करते हैं, स्टार सिंबल भी बताते हैं। तो यहाँ पे हमने उस सिंबल का यूज़ किया और बी वहाँ पे लिखा, मतलब ये जो वेरिएबल हो गया आपका pointer वेरिएबल है। अब इसका काम क्या है कि हम पर्टिकुलर ए के मेमोरी लोकेशन को पॉइंट आउट करेंगे, मतलब यहाँ पे जो वैल्यू हमने इनिशियलाइज किया है टेन जो वैल्यू है ये ए में स्टोर की है, सेम वैसे ही हम क्या करेंगे यहाँ पे बी में ए का वैल्यू स्टोर करते हैं, यहाँ पे इस तरह से लिखेंगे। तो ये नॉर्मल वेरिएबल को कॉपी नहीं करता है, यहाँ पे एक एरर शो करा देगा। देखिए यहाँ पे एरर शो करा दिया कि आप pointer वेरिएबल में नॉर्मल वेरिएबल की वैल्यू नहीं स्टोर कर सकते। अब यहाँ पे आपको एड्रेस ही वहाँ पे पास करना पड़ेगा, एड्रेस ही इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एड्रेस ऑफ ए इस तरह से लिखा है, मतलब एड्रेस ऑफ ए को हमने बी में इनिशियलाइज किया है। यहाँ पे कंपाइल करते हैं, अब कोई एरर नहीं शो करेगा। अगर हम इसे रन करते हैं तो एड्रेस वही है जहाँ पे ये स्टोर किया था। अब आगे हम चेक करते हैं कि बी में जो वैल्यू है, अभी यहाँ पे एड्रेस स्टोर किया, मतलब बी में जो वैल्यू है वो क्या शो करा रहा है अभी फिलहाल। तो यहाँ पे बी की वैल्यू प्रिंट करना है तो सेम हम यहाँ पे इस तरह से प्रिंट करेंगे बी का वैल्यू, यानी यहाँ पे हम बी लिखेंगे और वैल्यू ऑफ बी इस तरह से लिखते हैं। नॉर्मल जब हम बिना pointer का ये वेरिएबल यहाँ पे लिखेंगे तो कंपाइल करने के बाद यहाँ पे कोई एरर शो नहीं कर रहा है। जैसे हम इसे रन करते हैं तो यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे कि ए का जो एड्रेस है और बी का वैल्यू जो है वो दोनों सेम है, क्योंकि हमने एड्रेस ही बी में स्टोर किया हुआ है। एड्रेस ही बी में स्टोर किया है, इसलिए वो एग्जैक्टली एड्रेस को ही वहाँ पे शो करा रहा है, यानी हमने उसे पॉइंट आउट कर लिया है। और बी का अपना खुद का भी एक एड्रेस है, वो भी यहाँ पे शो हो रहा है, वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। अभी एग्जैक्टली जब हम इसे pointer लिखेंगे, पॉइंट आउट करेंगे, तो मैं ये वैल्यू आप आ, फिर से लिख लेता हूँ, कॉपी करेंगे और यहाँ पे अगर आप देखते हैं इसके बाद तुरंत मतलब एग्जैक्टली आपको समझ में आएगा कि हो क्या रहा है। तो यहाँ पे हम pointer लिखते हैं, पहले नॉर्मल वेरिएबल लिखा था तो उसने एड्रेस प्रिंट किया था, यहाँ पे pointer लिखते हैं और बाकी सारी चीज़ें सेम वैसी ही होगी। तो कंपाइल करते हैं, और रन करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे b में वैल्यू जो है जब हम पॉइंट आउट कर रहे हैं तो हमने 10 ये वैल्यू b में स्टोर नहीं किया था, हमने एड्रेस को स्टोर किया था, लेकिन वो एड्रेस जहाँ पे है तो वो एग्जैक्टली उस फिगर को पॉइंट आउट करेगा, जस्ट लाइक ये जो माउस pointer आप देख पा रहे हैं वैसे ही। अब मैं अभी आपको यहाँ पे value of a equal to ten दिखा रहा हूँ, तो आप वही वैल्यू देख पा रहे हैं, सेम वैसा ही यहाँ पे b ने a को पॉइंट आउट कर रखा है। तो इस तरह से ये pointer वेरिएबल का यूज किया जाता है, यानी वैल्यू को पॉइंट आउट करने के लिए। हम ये pointer मल्टीपल वैल्यूज में, मल्टीपल वेरिएबल्स में यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे और एक वेरिएबल डिक्लेयर किया x, और x में b value हमने स्टोर किया x equal to ninety इस तरह से। तो हमें अगर यहाँ पे एड्रेस बदलना है तो हम यहाँ पे एड्रेस ऑफ x इस तरह से लिखेंगे, तो तुरंत ये पॉइंट आउट, तुरंत ये पॉइंट बदल लेगा, ये चेंज हो जाएगा। अगर हम कंपाइल करते हैं तो आप यहाँ पे आप देखेंगे a equal to ten है लेकिन b equal to ninety है, उसने अपना पॉइंट आउट चेंज कर लिया है। और यहाँ मेमोरी लोकेशन भी चेंज हो चुका है, मतलब, अ, उसने x का मेमोरी लोकेशन अपने, अ, मेमोरी लोकेशन में स्टोर किया है। यहाँ पे six four eight seven five seven six इस तरह से दिखा रहा है, यानी उसका मेमोरी लोकेशन वहाँ पे शो करा रहा है। तो ऐसे अलग-अलग वेरिएबल को हम पॉइंट आउट करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। तो आगे हम देखेंगे, अ, इसके पहले सेशन में हमने देखा था कि फंक्शन में कॉल बाय वैल्यू किस तरह से यूज़ करते हैं, और हमने, अ, और एक प्रोग्राम और आगे देखना बाकी था कि कॉल बाय रेफरेंस किस तरह से होता है। pointer समझने के बाद आप कॉल बाय रेफरेंस को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। pointer इन शॉर्ट यही है जो डेफिनेशन हमने पहले देखा हुआ है कि pointer एक नॉर्मल वेरिएबल होता है और वो किसी और मेमोरी लोकेशन को पॉइंट आउट कर सकता है, यानी अपने मेमोरी लोकेशन में उसका एड्रेस स्टोर करता है। तो आगे कॉल बाय रेफरेंस का प्रोग्राम देखते हैं तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी।